प्राट यू बाई, मेगदूट सत्रीथा मेगदूट सत्रीथा शैंपू ये हैरफॉल को कम करें टैंडरफ को रोके और बे आपके बालों को भरपूर मजबूती मेगदूट सत्रीथा शैंपू कहते हैं कि सच्चा जीवन साथी वही है формulate पतनी का हर तरह से खयाल रखे लखीमपुर खीरी में एक शक्स ने इसे ज्यादा ही सीरस ले लिया धूप में उसकी नई नवेली दुलहन को गर्मी छू बिना जाए इसके लिए वो हाथ में छोटा सा बैटरी वाला पंखा लेकर अपनी पतनी की तरफ किये उसे खड़ा रहा ताकि उसे इस तपती धूप में गर्मी न लग जाए दुलह का ये प्यार भरा विडियो सोशल मीडिया पर जम कर वारल हो रहा है आप भी पहले देखी कि कैसे दूलह अपनी पतनी की तरफ बैटरी वाला पंखा लिये खड़ा हुआ है आपको बता दे कि लखीमपूर खीरी जिले में निघासन थानाक शेत्र के लुधौरी गाओं में एक नई नवेली दुलहन के साथ हाथ में बैटरी वाला पंखा लेकर चल रहे दूले का विडियो इस वक्स सोशल मीडिया पर जम कर छाया हुआ है बताया जा रहा है कि गाओं के रहने वाले अमित की शादी पडूस के गाओं में हुई है और वो अपनी नई नवेली दुलहन को लेकर जब अपने गाओं आया तो गर्मी बहुत थी तभी अमित के किसी रिष्टिदार ने दहेज में एक बैटरी वाला छोटा सा पंखा गिफ्ट में दिया था दुलामित हाथ में बैटरी वाला पंखा लेकर अपनी दुलहन के साथ चलता रहा और अपनी नई नवेली दुलहन को लग रही गर्मी दूर करता रहा दुलहन को हाथ में प्लास्टिक वाले बैटरी वाले पंखे से हावा करते वीडियो मौके पर मौजूर लोगों ने बना लिया और उसे सोशल मीडिया पर वारल कर दिया भले इस सोशल मीडिया पर लोग कितनी तरह की बाते कह रहे हो लेकिन जोस तरीके से अपनी नई नवेली दुलहन को कोई दिक्कत ना हो इसके लिए दुले के जतन वाकई काबिले तारीफ है बाकि आपका इस खबर पर क्या कुछ कहना है कमेंट करके जरूर बताएं लखीम पुर्खीरी से अभिशेक वर्मा की रिपोर्ट यूपी तक